ऑस्ट्रेलिया से हार के बावजूद अभी भी सेमीफ़ाइनल में पहुंच सकती है अफ़ग़ानिस्तान। सेमीफ़ाइनल में पहुंचने के लिए बस करना होगा यह काम। पाकिस्तान की हो जाएगी हालत खराब, अफ़ग़ानिस्तान की मौज। भारत में खेले जा रहे ICC one day world cup में अफ़ग़ानिस्तान ने जबरदस्त खेल दिखाया है। मंगलवार सात नवंबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मुकाबले को अपने शिकंजे में ले लिया था, लेकिन ग्लेन मैक्सवेल की चमत्कारी पारी ने उनके जबड़े से जीत छीन ली। इस हार से टीम को झटका लगा है, लेकिन वो सेमीफ़ाइनल की दौड़ से पूरी तरह से बाहर नहीं हुई है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के साथ उसकी उम्मीद भी जिंदा है। ICC one day world cup में भारत ने अपने लगातार सात मैच को जीतने के बाद सबसे पहले सेमीफ़ाइनल में स्थान पक्का किया था। इसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम अगले दौर में पहुंचने वाली दूसरी टीम बनी। अफ़ग़ानिस्तान पर मिली जीत के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्थान भी सेमीफ़ाइनल में पक्का हो गया। अब सिर्फ एक ही जगह बची है, जिसके लिए मुख्य तौर पर न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच टक्कर मानी जा रही है। वैसे अफ़ग़ानिस्तान के पास भी बेहद कम, लेकिन समीकरण के लिहाज से मौका बन सकता है। इस वक्त न्यूजीलैंड की टीम सेमीफ़ाइनल में पहुंचने की सबसे बड़ी दावेदार है। वह अपने दम पर अगले दौर में आसानी से पहुंच सकती है। श्रीलंका के खिलाफ कीवी टीम को जीत दर्ज करना है और उसको अगले दौर में जगह मिल सकता है। पाकिस्तान की टीम को सेमीफ़ाइनल में पहुंचने के लिए इंग्लैंड को हराना है और साथ ही दुआ करनी है कि श्रीलंका न्यूजीलैंड को हरा दे। अगर केन विलियमसन की टीम एक रन से श्रीलंका को हराती है तो पाकिस्तान को इंग्लैंड के खिलाफ एक सौ तीस रन से जीत हासिल करना होगा। अफ़ग़ानिस्तान कैसे पहुंचेगा सेमीफ़ाइनल में? न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के साथ अफ़ग़ानिस्तान भी सेमीफ़ाइनल की रेस में बना हुआ है, लेकिन उसकी हालत बाबर आजम की टीम से भी खराब है। मतलब पाकिस्तान को जहां बड़ी जीत चाहिए तो अफ़ग़ानिस्तान के सेमीफ़ाइनल का सपना तब साकार होगा जब न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का मुकाबला बारिश या किसी अन्य कारण से रद्द हो जाए। इस वक्त तीनों ही टीम आठ आठ अंक पर है। अगर न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का मुकाबला रद्द जा जाता है तो एक एक अंक बांटे जाएंगे। ऐसे में अफ़ग़ानिस्तान अगर साउथ अफ्रीका को हरा दे तो वह दस अंकों पर होगा, जबकि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड नौ नौ अंक पर ही रह जाएंगे।